सब घरों से बाहर निकलें, देश के लिए वोट करें क्योंकि राष्ट धर्म सरवों परी है, राष्ट हित सरवों परी है और देश से बड़ा कुछ भी नहीं है हम वोट करेंगे तो लोक तंत्र बचेगा हम वोट करेंगे तो देश बचेगा हम वोट करेंगे तो हमें आपने अधिकार भी मिलेंगे हम वोट करेंगे तो जो हम चाहते हैं देश में विरुजगारी खत्म हो गरीबी खत्म हो महंगाई खत्म हो देश में आर्थिक सम्रिद्धियों सामजिक समरस्ता हो भेद वहाओ मिटे सारा देश परमु वह वह उसालिय बने हम एक तरफ भारत को विश्व गुरू बनाने का स एक जुट हो करके देश के लिए वोट करेंगे अच्छे लोगों के लिए वोट करेंगे अच्छी पार्टी के लिए वोट करेंगे तो निश्वित रोब से यह देश जिसमें बात बड़ा सामरत है जो दुनिया का सबसे युवा देश है जो दुनिया का सबसे बड़ा लो से जरूर बाहर निकलें मैं रात को तीन बजे पहुचा था क्योंकि बाहर था सुबह योग करवा कि आया पांच बजे से और बिना नास्टा कि वोट करने निकला हूं तो मोदी जी ने कहा था पहले मद्दान बाद में जल्पान तो जल्पान तो देखी जाएगी वोट जरू देखे देश बहुत आगे लिकल चुका है ओबेसी साब जो है ना अठारवी शताब्दी की बात कर रहे हैं कोई हिजाब पहने या ना पहने कोई टोपी पहने या ना पहने कोई चोटी जनेव पहने तो बहुत अची बात है पहने या ना पहने दाड़ी मूच रखे या द और तमाम तरह के सांप्रदाइक मुद्दे हैं, धार्मिक मुद्दे हैं, लेकिन देश सवसे बढ़ा है, इसलिए देश के लिए वोट करें, बाकी भाई सभी आगे बढ़ें, हिंदू, मुसल्मान, सिख, इसाई, जैन, बोध, ब्रहमन, क्षत्रे, वैश, शुद्र, दली, आदिवासी, वनवासी, सारा देश तभी आगे बढ़ेगा न, जब देश का लोकतंत्र मजबूत होगा, और एक समता मूलक समाज की प्रतिष्ठा होगी, जिसमें हम सब ये विचार करें, माता, भूमी, पुत्रो, हम प्रतिव्या, ये धर्ति हमारी मा है, चाहिए इसको मा अधर लेंड कहो, और हम सब एक समान है, और हम सभी महान है, ये जाती अहंकारों से बाहर निकल करके, मजबी, खुरापाच से बाहर निकल करके, ये जो इंट्रलेक्च्टो टर्रीजम, रिलिजिस टर्रीजम, ये पुल्टिकल टर्रीजम, ये जो एक चल रहा है ना